चलिए एक छोटा सा calculation देख लेते हैं हम लोग जो पार्टनर्शिप से है ठीक है एक्जिक्यूटर्स के अकाउंट को आपको बैलेंस कैसे ट्रंस्टर गरना है इंदे गिवन कोशिन जो आपके पास कॉश्चन अभी उसमें क्या-क्या दिया है 70,000 कितना देना है पैसा जो कॉश्चन है आपके पास एक्जिक्यूटर्स को कितना पैसा देने का है ऐसा बोला है 70,600 रुपीज देना है आई बिलीव उसमें से आपने 10,600 दे दिया है ऐसा हुआ है ठीक है है नौ बालेंस कितना बजा है कि 60,000 दो कॉश्चन मेंशन स्थाइट कि आपको यह 60,000 तीन इंस्टॉल्मेंट में देना है अब बात क्या हुई पार्टनर डिस इस हुआ है कि 30 जून को कुन से साल में 2000 कि 16 में ठीक है अब इयर कब क्लोज होगा आपका यह वाला 31st of मार्श 2017 तो बिटा यह कितने महीना हो जाता है है नाइन मांस अब प्रॉब्लम क्या पता है क्या पार्टनर डिस हो रहा है तीन महीने बाद अब यार यह तो कोई कि बोल के होने वाली चीज है नहीं लेकिन फाइनांचल यह तो आपका बोल के क्लोज होएगा वह क्या रहेगा एप्रिल टू मार्श बरुबर और यह बंदे का एक साल कप क्तम होएगा फर्स्ट इंस्टॉल्मेंट यहां पे किया जाएगा उसको क्लियर है क्या तो नौ महिना इस फाइनांचल यह में इंट्रेस्ट देंगे थीन महिने का अगले फाइनांचल यह में देंगे और तब हम उसको रीपेमेंट करेंगे बीस अजर रुप्या प्लस इंट्रेस्ट ठीक है अब जैसा इस साल में नौ मेने आ रहे अगले साल भी नौ मेने उस current year current year में आएंगे तीन मेने अगले साल में जाएंगे तो इसके लिए एक table बना लेते हैं कितना percent interest है interest at the rate कितना ओपनिंग बैलंस 60,000 तो इंट्रेस्ट एट देरेट 10 परसेंट कितना हो देगा है 6000 हो गया तो इंस्टॉल्मेंट देना है 20,000 का लेकिन टोटल कितना हो गया हाँ नहीं नहीं तो अकाउंट बनाने वाले हम लोग हम अकाउंट बनाने वाले हैं इस इस दो बैग्राउंड वरकिंग एक्चुली इस वाज तो मेक शूर कि हमारे कालकुलेशन बराबर है इस इस तो वरकिंग नोट यह टू तू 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 सिक्स्टीन यहां पर अपन इसको नहीं लिखते चलो ठीक है अब मुझे इक बात बताओ कि करेंद यह नेस्ट इक से इंटरेस्ट Do करेंद एख करैंग में आपको नौ मेहने का देना है और नेक्स्ट एर में तीन महने का इंन्ट अलोकेट करनाард करेंट इयर में जब वो डिस इज हुआ है 2016 से लेके तो 31st of मार्श 2017 तक 9 months होईगा जिस साल वो उसके पहले का थोड़ी देंगे ले दिया है वो जब वो चला गया वहां से आगे कि हम बात कर रहे है तो यह 9 महिना यहां पर आया और 3 महिना अगले साल जाएगा तो इस बार कितना देन आपड़ेगा आपको 9 मेंने का तो 9 इस तो 3 का रिश्यो हो जाएगा 6000 को डिवाइड करो 12 से और 9 इस तो 3 में पुट अप करो 6000 डिवाइड बाइड 12 बुले तो 500 पर पांसो इन्टो नो बोले तो 4500 इधर 1500 इधर इधर चीक है अब यह इंस्टॉल्मेंट चला गया 20,000 का काई में से चला गया इस में से तो यहां पर कितना बचेगा 40,000 40,000 पर 10% कितना होगा 4000 फिर आप लोग कितना पे करने वाले उनको 20,000 तो टोटल 24,000 आप अगले साल में पे करोगे ठीक है यह 2017 में पे करना आपको यह 2018 में पे करना है और लास्ट इंस्टॉल्मेंट 2019 जून के मन्त में ठीक है अब इसको डिवाइड कर तो 4000 को टॉल से हाँ 9 इस्टॉ 3 या फिर 3 इस्टॉ 1 में डिवाइड कर दो तो 3000 एंड 1000 ठीक है लास्ट कितना बचा है कि 20,000 इस फोल्टी में से यह 20 चला गया तो कितना बचा तो 20,000 पर 2000 का इंट्रेस्ट आएगा अब इंस्टॉल्मेंट तो 20,000 का रहेगा प्रिंसिपल हो गया क्लोज अब टोटल कितना पे करेंगे 22,000 यह हम पे करेंगे 2019 जून में दिख रहे है आपको फिर इस साल का इंट्रेस्ट कितना होगा 2000 को डिवाइड करो 1500 एंड 500 अब यह वर्किंग नोट हो गया अभी मैं अकाउंट बना रहा हूँ अब शुमाद करेंगे लिवाइड बना पे बना रहा हूँ अब बना रहा हूँ अब बनाव मैं नोट फिर रहा हूँ अब बनाव दो प्रोश्वाण को तो रहा हूँ प्रूप प्रुबब धो। अब भाई साब इसको तो पैसा देना है अपने को बरोबरे क्या एक्जिकेटर मतलब जो डिस इस पार्टनर उसके लीगल है इस इनको पैसा देना है तो दिस इस वाट आर लाइबिलिटी तो जिस दिन वो डिस इस हुए 2016 जून में अपन एक एंट्री मालेंगे क्या बाई कौनसा पार्टनर है उसका कैपिडल अकाउंट कितना आएगा यहां पर 70,600 बरोबर और तुरंत हाथ हो हाथ उसको सेम डे क्या करो पेमेंट कर दो 10,600 तो बेटा बैलेंस कितना बचा उसका 60,000 अब 60,000 जून 30, 2016 को है वहाँ से 9 मेहने का इंट्रेस्ट आपने कैलकिलेट कर रखा है यहां पर तो यहां पर 2017 मार्च 31 बाइग इंट्रेस्ट कितना 4500 ठीक है तो बैलेंस कितना बचेगा इसमें अभी पे नहीं किया सिफ इंट्रेस्ट जमा किया दिस इंट्रेस्ट अक्रियोड नॉट ड्यू ड्यू कब होगा 30 जून 2017 को और तब पे करेंगे अपन अब देंगे न जून आने दो न जून आएगा तब तो हम 20,000 पे करेंगे चलो यहां पर कितना होगा फिर बैलेंस कैडिट डाउन कितना होगा सा सत्तर हजार छेस्टों में से दस छेस्टों के बिलो तो साथ हजार बचेते प्लस यह 6400 तो 64500 का बैलेंस बचेगा वी क्लोस दस वन इसको क्लोस कर देंगे फिर क्या करेंगे 2017 मार्च 31st बाइब बैलेंस ब्राट डाउन कितना 64500 अब देखो पहले लाइन में का यह आइटम चला गया अब यह वला जाएगा कब जून 30 को बाइए इंट्रेस्ट कितना 1500 तो कितना हो गया 65 प्लस 66000 हो गया यह अब 2017 जून 30 को देखो इस लाइन में से हम एक एक चीज़ उड़ा देंगे पहले यह चला गया था अब यह चला गया था पहले फिर यह भी चला गया अब क्या देंगे अपन पेमिंट करेंगे इतना इस पेमिंट अब करेंगे ना अब देखो 66000 में से 26000 चला गया कितना बचा कब बचा 40000 ओन जून 30 2017 अब 9 मेंने का इंटेस्ट आएगा कि नहीं आएगा इस पे कब आएगा कितना आएगा 3000 ओके फिर क्या करेंगे अपन 2018 में इसको तू बैलेंस करेंगा कितना 66 में से 26 गया पुल तो 40 पचा और 40 प्लस 3 40 3000 इस दाट सो फिर मैंने क्या किया यह एटीन आना चाहिए एप्रिल अपन थोड़ा गलत हो गया है यहां पर टू थाउजन कि इस सेवेंटीन एप्रिल टू थाउजन एप्रिल टू थाउजन एप्रिल वाई बैलेंस ब्रॉट डाउन फोर्टी थी थाउजन अब बचा कितना इंट्रेस्ट वन थाउजन बैलेंस कितना हो गया फोर्टी फोर थाउजन एज उन थाउजन तो टू थाउजन एटीन में जून थर्टी थ को दे दो बैंक से पैसा कितना इंट्रेस्ट पहले यह दे दिया था अब यह दे दो 24,000 दे तो ठीक है रोड़न्स कितना बचा 44 में से 20 गए बलतो बैलन्स कितना बचा 20,000 अब इसके आखरी में एंट्री मारना पड़े गए टू थाउजन नाइनटीन मार्च में इंट्रेस्ट आएगा नाइन मंस का ये वाला पंधरा सु रुपे अब 2019 में मार्च में वापस इसको कैरी कर लो टू बैलेंस करेट डाउन कितना एक्वेस पानसो चेकरो 43,000 प्लस 1,000 44,000 माइनस 24,000 तो 20,000 बचा प्लस 1500 आड़ किया तो 21 500 बचा राइट अब आगे 2019 एप्रिल 1st बाइब बालेंस करेट डाउन एब रोट डाउन 21 500 राइट अब पेमेंट कप करना है इसको किता पेमेंट बाकी है इसका पक्का पक्का इसका अकाउंट हो गया क्लोज आगे इसका देना कितना बागी था 22,000 दे कितना दिया है 22,000 बराबर तीन साल खीचा है के देखूंग समझा यह देखो 20,000 बचा था आखरी में 22,000 दे दिया विद इंट्रेस्ट समझा चलो बनाओ वर्किंग नोट यह वाला